Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, Rajasthan स्टेट के फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का रिजल्ट आ चुका है और कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई गई है। जनरल कैटेगरी की कट ऑफ की बात करें तो 629 कट ऑफ रही है, यानी 628 वाले सभी कैंडिडेट को सीट नहीं मिली है, तो कट ऑफ रही है ये 629 मार्क्स। दोस्तों, मैंने पहले इससे पहले जो कट ऑफ प्रेडिक्ट की थी वो 630 प्रेडिक्ट की थी जनरल कैटेगरी के लिए, वो बिल्कुल एक्यूरेट गई है। तो इसमें हम जनरल कैटेगरी की गवर्नमेंट सीट की बात करें तो ऑल इंडिया रैंक 9044 पर जिसके 628 मार्क्स थे उसको डूंगरपुर जेएमसी मिला है। इसके बाद में जनरल मैनेजमेंट की बात करें तो 20,533 रैंक वाले कैंडिडेट को जिसके मार्क्स 599 मार्क्स थे उसको भी डूंगरपुर मिला है। इसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को 10,875 रैंक वाले कैंडिडेट को 622 मार्क्स पर गवर्नमेंट सीट मिली है। गवर्नमेंट ईडब्ल्यूएस मैनेजमेंट की बात करें तो 23,839 रैंक वाले कैंडिडेट जिसके मार्क्स 592 थे उनको डूंगरपुर कॉलेज मिला है। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 9,295 रैंक वाले कैंडिडेट जिसके मार्क्स 627 थे उसको डूंगरपुर मिला है। ओबीसी मैनेजमेंट की बात करें हम तो ओबीसी मैनेजमेंट में जिसके 22,065 रैंक थी, 595 मार्क्स थे, उसको डूंगरपुर कॉलेज मिला है। जो ओबीसी में EX6 यानी डिफेंस कैटेगरी के कैंडिडेट थे 11,340 रैंक पर 621 मार्क्स पर बाड़मेर मिला है, ये डिफेंस कैटेगरी में मिला है। इसके बाद एमबीसी की बात करें तो एमबीबीसी गवर्नमेंट कोटा में 32,514 रैंक पर जिसके 576 मार्क्स थे उसको डूंगरपुर कॉलेज मिला है। एमबीसी मैनेजमेंट की बात करें तो 84,951 रैंक पर जिनके मार्क्स थे 502 उनको डूंगरपुर मिला है। एससी कैटेगरी की बात करें तो 57,777 रैंक पर 537 मार्क्स जिसके थे उनको डूंगरपुर मिला है। एससी मैनेजमेंट की बात करें तो 1,19,356 रैंक पर चार सौ तिरसठ मार्क्स वाले कैंडिडेट को डूंगरपुर मिला है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो 67,798 रैंक पर जिसके 524 मार्क्स थे उसको डूंगरपुर मिला है। एसटी मैनेजमेंट की बात करें तो 1,43,558 रैंक वाले कैंडिडेट जिसके 438 मार्क्स थे उनको जेएमसी बाड़मेर मिला है।
एसटीए कैटेगरी की बात करें तो इसमें एक लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ इकतीस रैंक वाले कैंडिडेट जिसके फोर ट्वेंटी वन मार्क्स थे उनको जीएमसी कोटा मिला है। तो ये Rajasthan की Category wise cutoff है जो काफ़ी ज़्यादा हाई गई है फर्स्ट राउंड में। तो इस प्रकार से आप ये कट ऑफ देख सकते हैं, रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है, हो गया है। और इसकी जो वेबसाइट है Raj UG medical twenty twenty dot com पर ये लिस्ट अवेलेबल है, वहाँ से आप ये लिस्ट डाउनलोड करके देख सकते हैं। इसमें आपका अलॉटमेंट भी चेक कर सकते हैं इसी वेबसाइट पर। तो दोस्तों ये जानकारी थी Rajasthan के फर्स्ट राउंड के कट ऑफ के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।